हेलो आप लोग सब कैसे हो और आज आहोई अश्टमी का तेहवार है तो दिल्ली में आहोई अश्टमी बच्चों के लिए मनाया जाता है जैसे हमारे भिहार और भ趣 में जीवृतिया का वर्त मनाया जाता है मेरी सारी तयारिया हो गई है अब मुझे पूजा करना रह गया है अभी पूजा करूगी और साम को चांद सोरी तारे को देखकर अरग दूगी और तब मेरा फाष्ट टोटेगा और अभी मैं फाष्ट के हूँ बच्चों के लिए और बच्चे बैठेंगे और मैं वही माला जिसे हमारे जियुतिया में सोना का बनता है सोना या चांदी किसी का भी आप बना ले जितने बच्चे है उस हिसाब से उसके गोलिया एक मिलती है वह आप लगा ले बीच में माता का लोकेट रहेगा तो मेरी सारी तयारिया हो गई है अमां पूजा के बाद आपको तो मैं पूजा करने जा रहे हूं तो मैं उसमें दिखाऊंगी और यह दिखिए माता का मैंने इस तरह से लगाया है और अभी शुहानी और शक्षम दोनों को मैं पूजा करने बोले तो उस समें भी वह बाते करते रहा अपनी बहन से किस तरह पूजा करते हैं उससे पूछ अभी मैं पूजा पर से उठी हूँ तो फिर फोड़ी सी ड्राय फ्रूट्स ले ली और अभी चाय पीलूंगी अफी थोड़े देर बाद जब तारे निकलेंगी तो मैं तारों को देखकर और अरग देदूंगी और फिर हम कुछ भी खा सकते हैं जी उतिया की तरह पुरा फास्ट नहीं रखना है बस तारे जब तक नहीं उपते तब तक ही कि वर फास्ट रखना है इस वर्त में और ये बच्चों की लंबी आयू के लिए होता है इसे सभी माय करती है कि बच्चे के लंबी आयू रहे और जो पैंडल मैं आपको पता रही अधी और एक-दो घंटे रखने के बाद ही उसे पहनते हैं तो मैं जब तारो को देखने जाओंगी चांद का रखर देने जाओंगी तो मैं उसे पहनूंगी तो आप तेखना कि ओक ऐसा दिखता है और ये काफी लंबे समय से चलता रहा है ये तहवार बच्चे के लंबी आयू के लिए माताय रखती है इस तहवार को अब इस तारो को अरख देकर आ गई हूं और अभी तारो का अरख देकर आ गई हूं और पीछे सुहाने सक्षम रड़ाय कर यही पेंडल होता है जिसमें की माता का यह लॉकेट होता है और उसमें दो जैसे जितने बच्चे होते हैं हर एक साल उस हिसाब से इसमें बॉल डाले मैं रॉली में पहने हूं सॉरी मॉली में पहने हूं तो आज का ब्लोग बस इहीं तक था और फिर मिलती हूं एक नए ब्लोग के साथ कर अब तक के लिए सुबरात्री